जय माता दी, जय माता दी। नमस्ते भाई बहनों, आप सबको मेरा कोटि कोटि प्रणाम। आज मैं आपको सुना रही हूँ महिषासुर का वध। जरूर सुने, लाइक करें, सब्सक्राइब करें। बोलो माता रानी की जय हो, हर हर महादेव की जय हो। ऋषि बोले ऋषि बोले महाअसुर त्रिछुर सेनापति ने जब यह देखा कि सेना तो इस प्रकार मारी जा रही है, तब उसे बड़ा क्रोध उत्पन्न हो गया और वह स्वयं भी अंबिका के साथ युद्ध करने निकल पड़ा। युद्ध में जाकर उसने देवी जी पर बाणों की इस प्रकार वर्षा की जैसे मेघ सुमेर पर्वत की चोटी पर जाकर जलधारा बरसा रहा हो। तब देवी ने उसके बाण समूह को खेत में ही काट दिया। फिर बाणों द्वारा उसके सारथी को, घोड़ों को मार डाला मार डाला। फिर झटपट उसका धनुष और ऊंची लहराती ध्वजा काट कर गिरा दिए। जब उसका धनुष कट चुका था तब अपने बाणों से उसके उसके अंग भीद डाले। जिसका सारथी एवं घोड़े मर चुके थे और धनुष कट चुका था, तब वह बिना रथ के पैदल तलवार ढाल लेकर देवी के रथ की ओर दौड़ा। तेज तलवार से सिंह पर जाते ही प्रहार कर दिया। फिर देवी जी देवी जी की वाम भुजा पर जोर से प्रहार किया। हे राजन, ज्यों ही उसकी तलवार देवी की भुजा पर पड़ी त्यों ही टूट गई। फिर असुर ने क्रोध से आंखें लाल लाल करके शूल शूल पकड़ लिया। भद्रकाली जी पर उस दैत्य ने शूल डाल दिया। वह शूल इस प्रकार चमकता जैसे कि आकाश से सूर्यमंडल गिर रहा हो। देवी जी ने अपनी ओर आते हुए शूल को देखकर उस पर अपना शूल चला दिया, जिससे वह शूल सैकड़ों टुकड़ों टुकड़े हो गए हो गए। साथ में उस त्रिछुर महादैत्य के प्राण निकल गए। बोलो माता रानी की जय हो, माता रानी की जय हो। जब महिषासुर का बल बलवान सेनापति मारा गया, तब देव शत्रु चामर हाथी पर बैठकर चामर हाथी पर बैठकर आ गया और आते ही उसने अंबिका देवी पर शक्ति का प्रहार किया। फिर देवी जी ने हुंकार द्वारा ही तेजहीन कर उसे जमीन पर गिरा दिया। अपनी शक्ति को गिरा हुआ देखकर चामर को बड़ा क्रोध आ गया। उसने पुनः शूल का प्रहार कर दिया। शूल को भी देवी जी ने बाणों द्वारा उछाल कर तब ही उछल कर हाथ में मस्तक पर चढ़ बैठा। फिर दैत्य के साथ भुजा युद्ध करने लगा करने लगा। वे दोनों परस्पर लड़ते लड़ते एक हाथी पर पर से नीचे पृथ्वी पर आ गिरे और भयंकर प्रहारों से परस्पर युद्ध करने लगे। तब बड़े वेग से सिंह ऊपर को उछला और ऊपर आकाश से नीचे की ओर गिरते गिरते पंजों से पंजों के प्रहार से दैत्य चामर का सिर धड़ से अलग कर डाला। बोलो माता रानी की जय हो। देवी जी ने शिला एवं वृक्ष आदि आदि से युद्ध में उद उदग्रह को मार डाला। फिर कराल को भी दांते, दांतों, मुक्का एवं थप्पड़ों के द्वारा मार गिराया। क्रोध में परिपूर्ण देवी ने गदा की चोटों से उदत्त को चूर चूर कर दिया। भिंदीपाल शस्त्र द्वारा वास्कल तथा बाणों द्वारा अधर्क, अधक एवं तार्म को मारकर यमधाम भेज दिया। त्रिनेत्र धारिणी देवी परमेश्वरी ने उग्रा उग्राक्ष उग्रे उग्रवीर महाहनु नाम के दैत्य को शूल द्वारा मार दिया। तलवार से विंडा, तलवार से विडाल कर सिर धड़ से अलग कर दिया। दुर्धर और दुर्मुख इन दोनों को बाणों द्वारा यमपुरी पहुँचा दिया। इस प्रकार अपनी सेना का नाश होता देखकर भैंसे का रूप बनाकर महिषासुर उस गणों, उन गणों को डराने लगा। कुछ गणों पर अपने थुथनों से प्रहार किया, दूसरों को सींगों से सींगों से फाड़ा, कुछ एक को वेग द्वारा, दूसरों को सिंहनाद द्वारा और घूमने से अन्यों को श्वास वायु द्वारा पृथ्वी पर गिराया। इस प्रकार गण सेना को गिराकर वह महिष वह महिष सिंहों की ओर झपटा, त्यों ही सिंहों को मारने लगा। तब तब जगदम्बा को बड़ा क्रोध आया, क्रोध उत्पन्न हुआ। इधर महापराक्रमी महा महिषासुर को क्रोध से पृथ्वी तल को अपने खुरों से खोदने लगा। फिर सींगों से बड़े बड़े ऊँचे ऊँचे पहाड़ उठाकर फेंकने लगा। हाथ में गर्जन लग, गर्जने लगा, वेग साथ में गर्जने लगा। वेग के साथ वेग के साथ वे घूमने पर पृथ्वी घूमने पर पृथ्वी छम होकर फटने लगी फटने लगी। क्षुब्ध क्षुब्ध होकर पृथ्वी के को चारों ओर से डुबाने लगा। बोलो माता रानी की जय हो। चलायमान होते हुए सींग के द्वारा छिन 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 भिन्न हुए बादलों के टुकड़े टुकड़े हो गए। उसके बादल के टुकड़े टुकड़े हो गए। उसके श्वासों की कठोर वायु से लड़ते हुए सैकड़ों पर्वत आकर आकाश से गिरने लगे। इस प्रकार क्रोधपूर्ण उस महादैत्य को अपनी ओर आता देखकर चंडिका उसे मारने के लिए क्रोध में आ गई। कुपित चंडिका ने उसकी ओर पास फेंका, वह उसके द्वारा उस दैत्य को बाँध लिया। तब तो वह महायुद्ध में बंधे उस दैत्य के अपने महिषासुर रूप का त्याग कर दिया। झटपट सिंहों के रूप में आ गया। बोलो माता रानी की जय हो। जो ही चंडिका उसका सिर काटने लगी, तब तो वह तलवार हाथ में लिए पुरुष दिखाई देने लगा। तब शीघ्र से तलवार ढाल वाले इस पुरुष को अपने बाणों से देवी ने बीध डाला।
अब वह एक बड़ा हाथी हो गया और उस अपनी सूंड से देवी के सिंह को खींच खींच फिर गरजने लगा। उसके खींचते समय अपनी खड़ग के द्वारा देवी ने उसकी सूंड को काट डाला, काट दिया। फिर वह महादैत्य भैंसे के रूप में आ गया और चराचर त्रिलोकी को सताने लगा। तो जगदम्बा चंडिका क्रोध में आकर फिर उत्तम मधुपान करने लगी और लाल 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 नेत्र करके हंसने लगी। वह दैत्य भी बल पराक्रम के मद में उन्मत्त होकर गरजने लगा और अपने सींगों में पहाड़ उठाकर देवी की ओर फेंकने लगा। देवी जी ने भी अपने बाणों के समूह से उसके फेंके हुए पर्वतों को चूर चूर कर दिया। तब सुरापान के मद के कारण लाल लाल नेत्र वाली चंडिका जी ने कुछ अस्त व्यस्त शब्दों में कहा। देवी जी बोली, हे हे मूढ़, जब तक मैं धूम्रपान कर कर लूँ तब तक तू क्षण भर के लिए गरज ले। मेरे द्वारा संग्राम भूमि में तेरा वध हो जाएगा। हो जाने पर तो शीघ्र ही देवता भी गरज गरजने लगेंगे। बोलो माता रानी की जय हो, बोलो माता रानी की जय हो। ऋषि बोले, इस प्रकार कहकर देवी भी उछल कर उस महादैत्य पर चढ़ गई। पाँव से दबाकर दैत्य के कंठ पर त्रिशूल से वार किया। देवी के पाँव से दबे हुए उस दैत्य ने अपने मुख से बाहर निकलने का प्रयत्न दूसरों, दूसरे रूप में किया। तभी आधा निकल निकल ही पाया था कि देवी जी ने अपने पराक्रम द्वारा उसे वहीं रोक लिया। आधा निकल कर भी उस दैत्य ने युद्ध करना नहीं छोड़ा। तब देवी जी ने अपनी तेज तलवार से उसका सिर काट कर नीचे गिरा दिया। दैत्य दैत्य सेना का हाहाकार मचने लगी, हाहाकार करने लगी। तब उस सारी सेना का भी देवी जी से नाश कर दिया। तब उस सारी सेना का भी देवी जी ने नाश कर दिया। सभी देवता अत्यंत प्रसन्न हुए। दिव्य महर्षियों के साथ सभी देवताओं ने स्तुतियों की गंधर्व राज गायक गायन करने लगे, अप्सराएँ नाचने लगे। बोलो माता रानी की जय हो, बोलो माता रानी की जय हो, हर हर महादेव की जय हो।